सो आज के इस after effects tutorial में हम लोग क्रिएट करेंगे ये बहुत ही इंटरेस्टिंग typography एनिमेशन। अब ये जो एनिमेशन है ये ओरिजिनली बनाया है किकिन ने। अब किकिन एक बहुत ही अमेजिंग आर्टिस्ट है जो इस टाइप के बहुत सारे आर्ट वर्क अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट करते रहता है और मैं इसे बहुत टाइम से फॉलो कर रहा हूँ। By the way, he is also from India. So recently उसने ऐसे टाइप का ये आर्ट वर्क पोस्ट किया था जो मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा और मैंने सोचा क्यों ना मैं इसे रिक्रिएट करने ट्राई करूं। और जब मैं इसे बना रहा था तब मैंने काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग इफेक्ट्स और टेक्निक्स इसमें यूज़ किए। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इस पर एक ट्यूटोरियल बनाऊं जिससे मैं आपके साथ भी ये सारे टेक्निक्स और ट्रिक्स शेयर कर पाऊँ और आप इन्हें यूज़ करके अपनी क्रिएटिविटी ऐड करके और भी इंटरेस्टिंग इफेक्ट्स और एनिमेशंस बना पाओ। सो इसी के साथ चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ऑलराइट, तो यहाँ पर है हम लोग after effects के अंदर स्टार्ट करेंगे एक नया कॉम्पोजिशन क्रिएट करके। मैं जो कॉम्पोजिशन की विड्थ और हाइट है वो रखूँगा 1000 बाय 1000। आप चाहो तो ज़्यादा भी रख सकते हो, कम भी रख सकते हो, आपके ऊपर है। मैं इसे नाम दे दूंगा रेंडर, जो कि होगा हमारा main render composition. 24 FPS frame rate और 10 सेकंड्स लॉन्ग ड्यूरेशन। प्रेस करेंगे ओके पर। फिर हम और एक नया कॉम्पोजिशन क्रिएट करेंगे, इसे नाम दे देंगे टेक्स्ट, जो कि होगा हमारा टेक्स्ट प्लेस होल्डर। एंड फिर आप टेक्स्ट टूल सेलेक्ट करके जो भी टेक्स्ट टाइप इन करना चाहो वो टाइप कर सकते हो। मैं टाइप कर रहा हूँ आर्टिस्ट विथ एन एस और फॉन्ट मैं यूज़ कर रहा हूँ मॉन्यूमेंटल एक्सटेंडेड, जो कि एक फ्री फॉन्ट है। तो एक बार आपने टेक्स्ट ऐड कर लिया, फिर आपको जाना है यहाँ पर क्लिक करके होल्ड करना है या लॉन्ग प्रेस करना है और सिलेक्ट करेंगे एलिप्स टूल एंड क्रिएट करेंगे मास्क फ्रॉम the centre. आप मेक श्योर करना है कि कंट्रोल और शिफ्ट एक साथ होल्ड करो ताकि हम प्रॉपर एक सर्कल जो है, एक्यूरेट सर्कल जो है वो बना पाए। तो somewhere around this big should be fine. और फिर हमें जाना है टेक्स्ट में, टेक्स्ट के पाथ ऑप्शंस में इसे थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं एंड यहाँ पर सेट कर देंगे इसे मास्क 1 पर, जिससे जो टेक्स्ट है वो हमारे मास्क को फॉलो करेगा। फिर मैं रिवर्स पाथ को ऑन कर दूंगा और जो फर्स्ट मार्जिन है फिर उसे हम एडजस्ट करेंगे कुछ इस तरीके से ताकि जो हमारा टेक्स्ट है वो प्रॉपरली सेंटर में और टॉप में आ जाए। एंड फिर हम ऐड करेंगे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा एनिमेशन। और एनिमेशन ऐड करने के लिए हम जाएंगे एनिमेट में, यहाँ पर क्लिक करेंगे और ऐड करेंगे एक ट्रैकिंग प्रॉपर्टी। कहाँ गया, यहाँ पर है। एंड फिर मैं इसे एनिमेट करूँगा कुछ इस तरीके से। Interesting right. तो इसे मैं स्टार्ट पे रखता हूँ, ये पैनल मैं क्लोज कर देता हूँ, मुझे नहीं चाहिए। एंड क्रिएट करेंगे एक की फ्रेम यहाँ पर। फिर जाऊँगा मैं around, let's go at around 2 seconds should be fine. And इसे बढ़ा लेते हैं कुछ ऐसे।
ओके, एंड फिर मैं जाऊंगा 4 सेकेंड्स पर और ये की फ्रेम को कॉपी पेस्ट कर दूंगा Ctrl C Ctrl V करके। तो हमें कुछ ऐसा एक एनिमेशन मिल जाएगा जो कि काफ़ी बोरिंग है, तो इसे थोड़ा सा और इंटरेस्टिंग बनाएंगे। तो वो करने के लिए हम सिलेक्ट करेंगे की फ्रेम्स, राइट क्लिक करके जाएंगे की फ्रेम असिस्टेंट, इजी ईज या सिंपली F9 press कर सकते हो। एंड फिर हम जाएंगे ग्राफ एडिटर में, राइट क्लिक करके मेक श्योर करना है कि आप एडिट स्पीड ग्राफ ये जो है वो आपका सिलेक्टेड हो। बाय डिफ़ॉल्ट हो सकता है कि एडिट वैल्यू ग्राफ पर हो, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, फिर से मैं जाऊँगा पीछे, सिलेक्ट करूँगा, जाऊँगा ग्राफ में, राइट क्लिक करके सिलेक्ट करूँगा एडिट स्पीड ग्राफ। फिर हम क्या करेंगे, ये जो टाइम इंडिकेटर है इससे मैं यहाँ पर प्लेस करूँगा सेंटर में इस ग्राफ के, और इस पॉइंट को सिलेक्ट करूँगा और ये हैंडल को शिफ्ट होल्ड करके ड्रैग करूँगा इस तरीके से। फिर इसे भी मैं कुछ ऐसे ड्रैग कर दूंगा और यहाँ पर आप देख सकते हो हमें परसेंटेज दिख रहा है, तो इससे मैं सेट कर दूंगा अराउंड 90 के इन्फ्लुएंस पर, और मेक श्योर करना है कि ये भी सेट हो 90 के इन्फ्लुएंस पर, ताकि दोनों का जो स्पीड है वो ऑलमोस्ट सेम रहे। यही चीज़ मैं यहाँ पर भी करूँगा, यहाँ पर मैं इसे ड्रैग करके सेट कर दूंगा अराउंड 90, ओके, एंड इसे भी हम 90 पे सेट कर देंगे। तो अब अगर मैं इसे प्रीव्यू करूँ तो हमें ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा text animation देखने मिल जाता है जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है। And yeah I think it looks good. तो ये हो गया हमारा मेन टेक्स्ट, इसे मैं रीनेम करके टेक्स्ट नाम दे देता हूँ। फिर इसका एक डुप्लीकेट लेंगे, Ctrl D press करके, ये हो गया हमारा डुप्लीकेट। इसे में हम नाम दे देंगे एको, जो कि एको इफेक्ट इस पर हम जो ऐड करेंगे इसी वजह से मैं इसको एको बोल रहा हूँ। फिर हम जाएंगे इफेक्ट्स एंड प्रीसेट्स में और सर्च करेंगे एको इफेक्ट, बहुत ही इंटरेस्टिंग इफेक्ट है, इसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे। और यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके साथ हम खेल सकते हैं, बट एको इफेक्ट एक ऐसा इफेक्ट है जो हमारे सिस्टम पर बहुत हैवी हो सकता है और हमारे सिस्टम को स्लो कर सकता है। तो ये जो नंबर ऑफ एकोज है ना, इसे हमें धीरे धीरे बढ़ाना है, मतलब धीरे धीरे इसकी जो इंटेंसिटी है वो बढ़ाएंगे। अगर हम डायरेक्टली बहुत ज़्यादा बढ़ा देंगे तो हो सकता है कि आपका after effects क्रैश हो जाए। तो सबसे पहले तो समझते हैं कि एको इफेक्ट करता क्या है। तो ये इस तरीके के ट्रेल बनाता है और जितने भी नंबर ऑफ एकोज मैं डालूंगा उस तरीके से वो बढ़ा देगा, देख रहे हो। और जो डीले है वो सेट है एको टाइम पर। अब हम इसे चेंज करेंगे, इसे मैं सेट कर दूंगा 07 या 77 सही रहेगा। ओके, तो अब हमें काफ़ी कम एको यहाँ पर देखने मिल रहा है। तो एकोज बेसिकली रिपीटेड स्टेप्स है उस पर्टिकुलर शेप या लेटर के। तो यहाँ पर हमने नंबर ऑफ एकोज जो है वो 7 पे रखा है। अगर मैं चाहूँ तो इसे कम ज़्यादा कर सकता हूँ, बट ज़्यादा करूँगा तो काफ़ी ज़्यादा इंटेंस हो जाएगा, और ज़्यादा हमें कितना करना है वो भी हम देखेंगे। फिर यहाँ पर स्टार्टिंग की इंटेंसिटी है तो इसे मैं 0.5 कर देता हूँ, तो इस तरीके से एक बहुत ही अच्छा लुक मिल जाता है। और जो डीके है इसे हम सेट कर देंगे 0.96 पर।
तो ये बहुत ही अच्छा सा लुक हमें मिल सकता है। अब मैं सजेस्ट करूंगा कि आप ये जो प्रॉपर्टीज़ है उनके साथ थोड़ा सा खेलो, बट नंबर ऑफ एकोज के साथ थोड़ा सा ध्यान से खेलना। तो अभी आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा स्पेस है हर एक लेटर के बीच में, वो उतना स्मूथ नहीं लग रहा है, राइट। तो उसे स्मूथ करने के लिए हम एक तो नंबर ऑफ एकोज बढ़ा सकते हैं, फॉर एग्जांपल 20 पे सेट कर दूंगा। बट और एक चीज़ जो मैं कर सकता हूँ वो है टर्न ऑन कर दूंगा मोशन ब्लर। तो मैं टेक्स्ट को सिलेक्ट करूंगा, लेयर को यहाँ पर क्लिक करूंगा और मोशन ब्लर जो है वो टर्न ऑन हो जाएगा। इससे आपका अगेन जो कॉम्प है, जो एनिमेशन है वो हैवी हो जाएगा, सिस्टम पर हैवी होगा, पर जो स्मूथनेस आपको मिलेगी वो बहुत ज़्यादा अच्छी होगी। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा स्मूथ लग रहा है। तो मैं एक चीज़ सजेस्ट करूंगा वो है कि जब कभी भी आपको रेंडर करना हो इस एनिमेशन को तब आप इसे ऑन कर दीजिए, काम करते वक्त आप इसे ऑफ ही रखिए, तो आप इजीली और फास्ट काम कर सकते हो। तो हमने बेस तो बना लिया एनिमेशन का। अब मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले तो नंबर ऑफ एकोस को थोड़ा और बढ़ा देता हूँ, 70 पे सेट करूँगा, जिससे जो ट्रेल है उसकी और लंबी हो जाए, तो दिखने में वो काफ़ी ज़्यादा कूल लगता है, as you can see, right. And दूसरी चीज़, इसमें कलर ऐड करेंगे। तो कलर हम सिंपली फिल ऐड करके करेंगे तो उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आएगा और ठीक से लेगा भी नहीं। तो अगर मैं इसमें फिल ऐड कर देता हूँ, जो कि हम यूजुअली ऐड करते हैं, तो देख रहे हो वो इतना कुछ खास लग नहीं रहा है, मतलब एक सिंगल कलर है, ठीक है, ओके है। बट मुझे चाहिए कि ग्रेडियंट हो, कि जो इंटेंसिटी है स्टार्टिंग की वो अलग कलर की हो, फिर जैसे जैसे यहाँ पर इंटेंसिटी कम हो रही है वो अलग कलर हो। तो उसे ऐड करने के लिए मैं यूज़ करूँगा कलरामा, इसे ऐड कर देंगे। अब ये कुछ इस तरीके से दिखेगा ऑब्वियसली। तो इसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले तो मैं जाऊंगा आउटपुट साइकिल में और मैं भी इसे सेट कर दूंगा I think ramp grey पर, तो कुछ ऐसा हमें लुक मिल जाता है। और फिर मैं जाऊंगा इनपुट फेज में और इसे सेट कर दूंगा मैं अल्फा पे, ठीक है। अब मैं क्या कर सकता हूँ, इन पॉइंट्स पर डबल क्लिक करके जो भी कलर मुझे ऐड करना है वो मैं ऐड कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल अगर मुझे कुछ येलोइश सा कलर चाहिए यहाँ पर तो वो मैं ऐड कर दूंगा। एंड फिर मैं यहाँ पर और एक पॉइंट बनाऊँगा और इसे मैं मान लीजिए कुछ ऑरेंज सा कलर दे देता हूँ। क्लिक करूँगा ओके पर और इसे थोड़ा और येलोइश टोन में लेके जाता हूँ मैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कैसे वैरायटी हमें मिल रही है। फिर मैं चाहूँ तो यहाँ पर और एक क्लिक करके मैं ऐड करूँगा एक अच्छा सा ब्लू कलर एंड फिर यहाँ पर प्रॉब्ली और एक क्लिक करके ऐड कर देंगे एक पर्पल सा कलर, जो कि मुझे लगता है काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा। या तो ब्लू की जगह पर मैं पर्पल ऐड कर देता हूँ एंड इस पर्पल की जगह पर हम ब्लू ऐड कर देंगे। तो एक बहुत ही अच्छा लुक हमें मिल रहा है। अगर मैं मोशन ब्लर को ऑन कर दूँ तो आप देख सकते हो, अगर मैं इसे प्रीव्यू करूँ, देख रहे हो प्रीव्यू भी कितना स्लो हो रहा है, क्योंकि ऑब्वियसली हमने मोशन ब्लर तो ऐड किया ही है, ऊपर से एको इफेक्ट ऑलरेडी काफ़ी इंटेंस है। बट इससे आपको एक आइडिया आ जाएगा कि किस तरीके से ये ओवरऑल लुक हमें मिल रहा है, जो कि I think is very very nice. तो देख रहे हो नाइस। कलर्स के साथ आप थोड़ा और प्ले अराउंड कर सकते हो। मैं अभी के लिए ज़्यादा लंबा नहीं हो तो ज़्यादा छेड़छाड़ कर नहीं रहा हूँ कलर्स के साथ, but you basically get the idea of what kind of look I am going for. मैं पर्पल को थोड़ा और इंटेंस कर देता हूँ कुछ ऐसे। Alright, so this is nice, this is looking very nice. तो अब हम जाएंगे मेन रेंडर कॉम्पोजिशन के अंदर। सबसे पहले तो कुछ एसेट्स हैं मेरे पास, ये मैंने गूगल से सिंपल PNG image download की थी, तो वो मैं ऐड कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। इसे छोटा कर देंगे एंड या सबसे पहले तो एक बैकग्राउंड ऐड कर देते हैं, इसे हाइड कर दूंगा अभी के लिए। कंट्रोल Y press करूंगा न्यू सॉलिड लेयर क्रिएट करने के लिए, इसे नाम दे दूंगा BG for background. फिर जो टेक्स्ट कॉम्पोजिशन हमने क्रिएट किया था उसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देते हैं। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर कोलैप्स ट्रांसफॉर्मेशन का ये जो बटन है इसे ऑन कर देना है, ताकि हम जितना भी इसे स्केल करें हमें जो क्वालिटी है उसमें कोई लॉस ना मिले। फिर मैं इमेज को भी ऑन कर देता हूँ, इसे यहाँ पर प्लेस कर देंगे। अब इमेज पर मैं ऐड करूँगा एक टिंट इफेक्ट, तो मैं जाऊँगा इफेक्ट्स एंड प्रीसेट्स में, सर्च करेंगे टिंट इफेक्ट, डबल क्लिक करेंगे और अभी ये काफ़ी, ओह मैंने गलती से टेक्स्ट पे ऐड कर दिया। इमेज को सेलेक्ट करके उस पर टिंट इफेक्ट ऐड करेंगे और मुझे जो ब्लैक एंड वाइट की इंटेंसिटी है वो इतनी ज़्यादा नहीं चाहिए, तो मैं इसे थोड़ा सा और ग्रेइश टोन में मतलब जो है वो लेके जाऊँगा कुछ ऐसे, तो थोड़ा सा फेडेड लुक मुझे ज़्यादा पसंद आता है। बैकग्राउंड के साथ भी हम कुछ ऐसा कर सकते हैं। मैं फिल ऐड कर देता हूँ और जो ब्लैक है उसे हम प्लेन ब्लैक नहीं रखेंगे, थोड़ा सा ग्रेइश टोन में रखेंगे, दिखने में काफ़ी अच्छा लगता है। एंड जब हम इस पर ग्लो ऐड करेंगे तो ज़्यादा बेटर दिखेगा, कलर बेंडिंग्स कम मिलेंगे, तो इसलिए प्लेन ब्लैक या डार्क ब्लैक नहीं यूज़ करना है। Okay, so that is looking nice. जो इमेज है उसका जो टिंट है उसके ब्लैक में भी मैं थोड़ा सा ग्रेइश ब्लैक टाइप ले लेता हूँ कुछ ऐसे। Okay, so that is looking nice. अब हमारा जो टेक्स्ट है इसके साथ हम खेलेंगे थोड़ा। एस प्रेस करूंगा, इसे छोटा कर दूंगा कुछ यहाँ पर इतना तक ठीक है। और इमेज को मैं थोड़ा सा नीचे ले लूंगा। सबसे पहले तो इमेज मुझे एकदम सेंटर में नहीं चाहिए, यहाँ पर कुछ इस तरीके से सही रहेगा। एंड टेक्स्ट को थोड़ा और छोटा कर लेंगे। प्रेस करेंगे कंट्रोल डी, फिर एस प्रेस करेंगे और इसे थोड़ा और स्केल कर देंगे कुछ इस तरीके से। ओके, अब क्योंकि ये इतना हैवी है और फिर मैं कुछ और डुप्लीकेट्स कॉपी ले लूँगा यहाँ पर कुछ इस तरीके से। फिर से कंट्रोल डी, मैं सोच रहा हूँ 5 कॉपीज़ बना लूँ, सही लगेगा। And let's go with one more. Okay, अब हम क्या करेंगे, एक न्यू नल ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे। यहाँ पर जाकर हम नल ऑब्जेक्ट और इसे मैं नाम दे दूंगा कंट्रोलर। और फिर हमें क्या करना है, इन सारे टेक्स्ट लेयर्स को सिलेक्ट करना है और ये जो पेरेंट का बटन है इस नल से पेरेंट कर देना है। इससे क्या होगा कि हम एक नल यूज़ करके सारी चीज़ों को कंट्रोल कर पाएंगे, मतलब सारे टेक्स्ट लेयर्स को जो है वो कंट्रोल कर पाएंगे। अगर आपको ये पेरेंट ऑप्शन नहीं दिखता, आपको सिंपली यहाँ पर जाकर राइट क्लिक करना है, कॉलम्स और पेरेंट ऑप्शन को टर्न ऑन कर देना है। तो ये थोड़ा ज़्यादा छोटा हो गया, थोड़ा और बड़ा कर दूंगा कुछ ऐसे।
Okay, so this is nice. And इसे थोड़ा मैं ऊपर मूव कर लूँगा, सोच रहा हूँ। तो मैं अगेन P press करूँगा एंड पोजीशन को थोड़ा ऊपर ले लेंगे। So as you can see it's looking very very nice. Yup, final touch के लिए मैं ऐड करूँगा एक पेपर टेक्सचर यहाँ पर ऊपर सबसे, एंड इसका जो स्केलिंग है वो नीचे कर दूंगा कुछ ऐसे। एंड जो ब्लेंड मोड है वो सेट कर देंगे स्क्रीन पर, जिससे ओवरऑल हमें ये बहुत ही अच्छा एक टेक्सचर मिल जाता है। This looks really nice. और इस पर मैं थोड़ा सोच रहा हूँ कि कर्व्स एडजस्टमेंट ऐड कर दूँ, तो हम जाएंगे इफेक्ट्स एंड प्रीसेट्स में, सर्च करेंगे कर्व्स, थोड़ी इंटेंसिटी जो है वो बढ़ा दूंगा कुछ ऐसे। Okay, so that is looking nice. And फिर ऐड करेंगे ग्लो। अब आप चाहो तो डिफ़ॉल्ट ग्लो भी यूज़ कर सकते हो जो after effects के साथ आता है, बट मैं यूज़ करूंगा एक पेड प्लगइन जो कि है डीप ग्लो। अगर आपको डीप ग्लो के बारे में और जानना है तो यूट्यूब पे सर्च कर लो, बहुत सारे अमेजिंग ट्यूटोरियल्स आपको मिल जाएंगे। बट आप नॉर्मल ग्लो भी यूज़ कर सकते हो, बट वो इतना अच्छा नहीं दिखता जितना डीप ग्लो है। तो उसकी लिंक मैं दे दूंगा, अगर आपको परचेज करना है तो आप परचेज कर सकते हो। तो मैं क्रिएट करूंगा एक न्यू एडजस्टमेंट लेयर, इसे मैं नाम दे दूंगा ग्लो, एंड यहाँ पर मैं सर्च करूँगा डीप ग्लो, डबल क्लिक करेंगे एंड ये बहुत इंटेंस है, मतलब बहुत ज़्यादा, तो 0.05 बहुत ही हल्का सा ग्लो मुझे चाहिए ओवरऑल। और फिर मैं जो हमारा मोशन ब्लर है उसे मैं टर्न ऑन कर दूंगा, मेक श्योर करना है कि ज़्यादा हैवी ना हो जाए। But overall you can see it is looking fantastic. So काफ़ी सही लग रहा है मुझे। बट यहाँ पर और एक चीज़ मैं करना चाहता हूँ। अभी क्या है ना, लुक तो हमारा फाइनल हो गया है, काफ़ी अच्छा दिख रहा है। एक चाहिए तो मैं और एक कर्व्स एडजस्टमेंट डाल दूंगा, यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ एक्चुअली जो हमने इस यहाँ पर ऐड की थी, कंट्रोल सी एंड ग्लो पर ऐड कर दूंगा, कंट्रोल we, तो इंटेंसिटी थोड़ी सी और कंट्रोल में आएगी। So that is looking nice. Okay, ये बहुत ज़्यादा है, थोड़ी कम कर दूंगा। मोशन ब्लर को ऑफ कर देता हूँ ताकि थोड़ा सा काम जल्दी हो पाए। Okay, this is looking much better. थोड़ा ज़्यादा डार्क हो गया, मैं सोच रहा हूँ पेपर टेक्सचर पे से निकाल देता हूँ एंड सिर्फ ग्लो पे रखते हैं। ओके परफेक्ट, ये काफ़ी मुझे सही लग रहा है, ठीक है। एंड अब क्या करेंगे, हाँ तो मैं बात कर रहा था एनिमेशन की। अब जो टेक्स्ट है ना वो एक साथ एनिमेट हो रहा है, मतलब अगर मैं इसे हाफ पे सेट कर दूँ, आप देख सकते हो सारे टेक्स्ट एनिमेशंस एक साथ हो रहे हैं। तो हम इसे थोड़ा सा ऑफसेट कर सकते हैं जिससे इसका जो लुक है वो और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाएगा। तो वो करने के लिए हम सारे टेक्स्ट लेयर्स को सिलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, चाहेंगे टाइम और अनेबल टाइम रीमैपिंग, इसे यहाँ पर मूव कर लेंगे, let's say 1 second, stretch कर देंगे ऐसे, और एक एक फ्रेम से पेज डाउन प्रेस करूँगा एक फ्रेम आगे जाने के लिए, और हर एक लेयर को एक फ्रेम आगे लेके जाएंगे अपने ऊपर वाले लेयर से। मेरे ख्याल से मैंने उल्टा कर दिया, पहले बड़ा वाला जा रहा है तो मैं चाहता हूँ कि पहले अंदर वाला जाए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसे सेट कर देते हैं, यहाँ पर ऐसे और यहाँ पर ऐसे। तो अब जो छोटा वाला टेक्स्ट है, सबसे छोटा टेक्स्ट है, वो पहले एनिमेट होगा एंड फिर जो ऊपर वाले टेक्स्ट है वो एनिमेट होंगे। तो डिस्प्लेसमेंट काफ़ी हल्का सा है बट एक बहुत ही ओवरऑल अच्छा इंटरेस्टिंग लुक हमें मिल जाएगा। I think 1 frame काफ़ी कम है तो 2 फ्रेम से इन्हें आगे कर लेते हैं। यहाँ पर जाते हैं 1 2 1 2 एंड 1 2। ओके, सो अब काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रहा है। तो चलिए इसे प्रीव्यू करते हैं एंड देखते हैं कैसा लग रहा है। तो देख सकते हो एक हल्का सा ऑफसेट ऐड करने से जो ओवरऑल एनिमेशन का जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गया है। Very very nice. और अब मैं चाहूँ तो ऑब्वियसली मोशन ब्लर को ऑन कर सकता हूँ, बट रेंडर टाइम काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा तो मैं रेंडर के वक्त इसे ऑन करूँगा। But yeah to get the idea I think it looks very very nice. अब मैं चाहूँ तो इसके साथ और भी ज़्यादा मतलब चीज़ें कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल ये जो इमेज है इसको भी एनिमेट कर सकते हैं और बहुत सारी अलग अलग चीज़ें हैं जो मैं आप पर छोड़ता हूँ कि आप जैसे चाहे इसे यूज़ करें एंड अपना कुछ कूल सा एनिमेशन क्रिएट करें। और जाने से पहले फाइनल चीज़ कि इसे लूप कैसे करें। अब टेक्स्ट पर हमने जो एनिमेशन क्रिएट किया था वो एक ही बार के लिए था, तो इसे लूप कैसे करें। तो लूप करने के लिए मैं यहाँ पर जाऊँगा, इसे सेलेक्ट करके you press करेंगे एंड ऑल्ट होल्ड करके स्टॉप वॉच पे क्लिक करना है और फिर मैं ऐड करूँगा एक बहुत ही सिंपल सा expression loop out, capital O, open और close brackets, and same expression को मैं कॉपी करूँगा, ऑल्ट होल्ड करके यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। तो इससे क्या है, ये लूप होते रहेगा इस तरीके से पूरा टाइम, जितना भी लंबा आपका ये कॉम्पोजिशन का ड्यूरेशन हो। And there you have your animation. So that is a wrap guys. I hope आपको आज का ये after effects tutorial अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पर नए हो तो यार सब्सक्राइब कर ले। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो dope.motions और Nikhil Pawar पे, लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। और अगर आप after effects सीखना चाहते हो the right way तो मैंने एक फुल फ्लेज कोर्स बनाया हुआ है जो कि आप मेरी वेबसाइट्स www.dopemotions.com पर जाकर परचेज कर सकते हो। फिलहाल के लिए उस पर सेल चल रही है जो कि बहुत ही जल्द खत्म होने वाली है, क्योंकि बहुत ही जल्द मैं उस कोर्स को अपग्रेड करने वाला हूँ जिससे उसकी प्राइस चेंज हो जाएगी। Again link is in the description. इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.